Pawan, glass ceiling effect, क्या आप इसके बारे में कुछ जानते हैं?
Yes सॉरी मैम
अच्छा, मैं आपको बता देती हूँ कि ऐसा कहा जाता है कि महिलाएँ एक लेवल तक बढ़ती हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, लेकिन टॉप लेवल तक पहुँचने के लिए एक ग्लास सीलिंग इफ़ेक्ट होता है, उससे ऊपर उन्हें ना पहुँचने दिया जाता है, ना ही वो अक्सर पहुँच पाती हैं।
yes ma'am
तो ऐसा क्यों होता है, क्या कारण हो सकते हैं?
हमें ये इसके बारे में मैंने पढ़ा था, ये शब्द मैंने पहली बार सुना। महिलाओं के सामने सिचुएशन ये रहती है कि एक लेवल तक जॉब कर लेती है, उसके बाद उनके सामने ऑप्शन रहता है कि बच्चों की केयर करें या फिर वो एक अपने करियर को चुने। तो ज़्यादातर जो भारतीय महिलाएँ हैं तो वो अपने बच्चों को ज़्यादा प्रीफर करती है और जॉब से क्विट कर देती है। फिर है कि महिलाओं पर दोहरा दबाव रहता है कि घर का भी काम करना होता है उन्हें, हस्बैंड है जो ऐसा कहा जाता है कि हाथ नहीं बढ़ाते काम में, और ऑफिस का भी काम करना होता है। फिर उनमें स्ट्रेस और ये चीज़ें डेवलप हो जाती हैं इन वजह से। और फिर है कि कहीं ना कहीं वो कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट होता है ऑफिस में तो तो उनमें वो पिछड़ जाती है कलीग से, तो भी उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ कम हो जाती है। और इसलिए शायद बड़ी कंपनियों के सी ई ओज़ ज़्यादातर महिलाएँ महिलाएँ नहीं होती।
नहीं बन पाती। अच्छा, ये बताएँ कि ऐसे कौन-कौन से काम हैं जिसमें एक हस्बैंड अपनी वाइफ की मदद कर सकता है?
मैम जैसे मैं मैं खुद हेल्प करता हूँ, तो जैसे बच्चों को खाना खिलाना, तो उसमें बहुत टाइम लगता है। और भी जैसे अपना अगर आदमी अपना काम खुद कर ले, ज़्यादातर कपड़े धोना या जो भी घरेलू काम है, बच्चों के साथ स्कूल छोड़ना या उनकी देखभाल करना, तो महिला के लिए पर्याप्त टाइम बच जाता है।
आपकी वाइफ वर्किंग है?
मैम अभी थोड़ा टाइम पहले बच्चा हुआ तो इसलिए उन्होंने थोड़ा लीव ले लिया था।
अच्छा, आ, ये बताएँ, आपका संस्कृत लिटरेचर है, किरातार्जुनीयम में किरात से क्या मतलब है?
किरात वेशधारी शिव, एक किरात एक जनजाति का नाम है और किरात के वेश में भगवान शिव आते हैं और अर्जुन से वो युद्ध करते हैं लास्ट में पाशुपात अस्त्र के लिए, तो इसलिए इसका नाम पड़ा किरात और अर्जुनियम।
किरातार्जुनीयम क्या कहानी है इसकी?
मैम ये कहानी महाभारत से ली गई है। इसमें पांडव होते हैं, वो वनवास काट रहे होते हैं, तो पांडवों को अपनी शक्ति का संचयन करना होता है। तो इसके लिए उन्हें कोई ऋषि बताते हैं कि आप है ना एक पास अर्जुन को कहते हैं कि आप पाशुपात अस्त्र प्राप्त कीजिए, उससे आपकी जीत में सहायता मिलेगी। तो अर्जुन पाशुपात अस्त्र के लिए फिर इंद्रकील पर्वत पर जाते हैं और वहाँ पर तपस्या करते हैं और फिर वहाँ पर तपस्याओं में कुछ भंग आता है, कुछ व्यवधान आते हैं, फिर लास्ट में भगवान शिव उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर वेश बदल कर आते हैं।
दे देते हैं। अच्छा, इसी तरह का एक उपन्यास है दश दश कुमार चरितम, तो क्या इसका क्या पूरा आ, क्या कंटेक्स्ट क्या है इस
हमारे जो ट्रेडिशनल संस्कृत साहित्य था उसमें एक आदर्श समाज बताया गया था। तो दस कुमार चरितम में कहीं ना कहीं दंडी ने एक समाज की जो रियलिटी थी उस टाइम उसको प्रदर्शित किया है। दस जो अलग अलग राजकुमार हैं, दस उनके माध्यम से उसमें बताया गया है कि समाज में कैसी व्यवस्था थी, कौन से, जैसे उस बताया कि बौद्ध और जैन धर्म डिक्लाइन पे थे, हिंदुइज्म कहीं ना कहीं प्रोमिनेंट कर रहा था, भारत छोटे छोटे राज्यों में बटा हुआ था, समाज में चोरी, अपराध और ये जो भी काम है ये भी होते थे। और साथ में एक आदर्श भी प्रस्तुत किया है कि भाई कैसे एक जो है आदर्श या नैतिकता की ओर जा सकते हैं जा सकते हैं।